Welcome to Eklavya Study Point and I am Sachin. और आज की इस वीडियो में हम सभी क्लास ट्वेल्थ की हिंदी से जो आपका सब्जेक्ट है अभिव्यक्ति और माध्यम, इसके जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं आपके पूरे सिलेबस में से वो सारे आपको एक ही वीडियो में करवाने वाला हूं। CBSE board exam 2023 के लिए ये वीडियो है और आपको बहुत हेल्प मिलने वाली है इस वीडियो से। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आपको बता दूं कि अगर आप कुछ भी पूछना चाहें तो इंस्टाग्राम पे आप मुझे मैसेज कर सकते हैं एंड प्लीज आप फॉलो करना ना भूलें। और टेलीग्राम चैनल अगर आप हमारा ज्वाइन करना चाहते हैं तो class 12 ESP new group search मारकर आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। वहां पे आपको नोट्स वगैरह मिलते रहेंगे। और अगर आपको आपके जो भी अदर जो आपकी बुक्स हैं आरोह वितान या फिर अंतरा Antral, उसकी वीडियोस देखनी है तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में चले जाना, आपको लिंक प्रोवाइड करवा दिया गया है हिंदी का, आप वहां से जाके अपनी कंप्लीट जो भी प्लेलिस्ट है वो देख सकते हैं। सो, सबसे पहले मैं आपको बताने वाला हूं विभिन्न माध्यमों के लिए लेखन, जिसमें अगर मैं आपको बताऊं मुद्रित माध्यम जिसको हम कहते हैं प्रिंट माध्यम, ठीक है, रेडियो, टेलीविजन, इंटरनेट, बहुत कुछ होता है भाई हमारे पास जहां से हमें संचार मतलब या जो भी इंफॉर्मेशन है वो पता चलती है। मुद्रित का मतलब है कि जो लिखा हुआ है, जो प्रिंट हो रहा है, ठीक है, समाचार पत्र हो गया, मैगजीन हो गए। और इसके लिए अगर मैं आपको बताऊं टीवी भी है आपके पास खबरें सुनने के लिए, रेडियो भी होता है, और अखबार पढ़ने के लिए है, ठीक है, और रेडियो सुनने के लिए है, टीवी देखने के लिए है। तो ये हर किसी का अपना एक अलग-अलग काम होता है। इंटरनेट पर आप पढ़ भी सकते हो, देख भी सकते हो और सुन भी सकते हो। अगर मैं आपको बताऊं प्रिंट माध्यम जो है वो सबसे पुराना माध्यम है जनसंचार का, और इसमें हमारी जितनी भी जो प्रिंटेड जो किताबें हैं, समाचार पत्र पत्रिकाएं हैं, वो सब आता है। मैं आपको बताऊं प्रिंटिंग की स्टार्टिंग चाइना से हुई थी और उसके बाद जर्मनी के अंदर गुटेनबर्ग ने छापा खाना जो है उसको खोला था, और भारत में पहला छापा खाना 1556 में खुला था। मिशनरियों ने खोला था, ईसाई मिशनरियों ने अपने धर्म की पुस्तकें छापने के लिए। आज की डेट में अगर हम देखें प्रिंटर से सब कुछ हो जाता है, बहुत ही मॉडर्न प्रिंटर आ गए हैं। मुद्रित माध्यम की विशेषताएं अगर हम देखें, और इसमें कुछ कमियां भी हैं, इसमें कुछ खूबियां भी हैं। देखो भाई, मुद्रित माध्यम में जो भी लिखा जाता है वो स्थायी होता है, इसको हम एक बार ही ना समझ आए तो बार-बार पढ़ सकते हैं, ठीक है। और कुछ-कुछ ऐसी चीजें होती हैं जो समझ नहीं आती तो उसको हम डिक्शनरी में देख के पढ़ सकते हैं। बाकी इसमें कुछ कमियां हैं, जो निरक्षर लोग होते हैं, जो अशिक्षित हैं, जो पढ़े लिखे नहीं हैं, उनके तो किसी काम का नहीं है समाचार पत्र। और इसके अलावा जो तुरंत घटनाएं घटती हैं उसकी जानकारी इसमें नहीं मिलती। इसमें 24 घंटे में एक बार ये छपता है, तो जाहिर सी बात है अगर आप आज का पढ़ रहे हो तो यानी कि कल की जो खबरें हुई हैं वही सब आपको उसको उसके अंदर देखने को मिलती हैं। इसके अलावा मैं आपको बताऊं, मुद्रित माध्यम को जब लिखा जाता है तो उसमें भाषा, व्याकरण और ये सब शैली वगैरह बहुत ध्यान दिया जाता है इसके ऊपर। रेडियो की बात करूं तो ये श्रव्य माध्यम है, इसको सुना जाता है, रेडियो को आप सुन सकते हो, ठीक है। और अगर मैं आपको बताऊं जो मतलब रेडियो में भी यही होता है, उल्टा पिरामिड शैली चलती है, जो भी समाचार उसमें बताए जाते हैं। उल्टा पिरामिड शैली में होता क्या है कि भाई सबसे पहले इंट्रो दिया जाता है, ठीक है। इस तरीके से ये पिरामिड को उल्टा करके ये शैली बनती है। सबसे पहले खबर का इंट्रो दिया जाता है, फिर खबर की मेन बॉडी लिखी जाती है और लास्ट में समापन यानी कि कंक्लूजन लिखा जाता है। तो इसी को उल्टा पिरामिड शैली कहते हैं। टीवी पे जो खबरें आती हैं उनके अलग अलग स्टेप्स होते हैं। सबसे पहले ब्रेकिंग न्यूज़ आती है, फिर ड्राई एंकर आता है, फिर फोन इन आता है, फिर एंकर विजुअल आता है, फिर एंकर बाइट आता है, फिर लाइव कवरेज होती है और फिर एंकर पैकेज। ये अलग अलग चरण होते हैं टीवी खबरों के। और मैं आपको बताऊं कि इसमें टीवी में आपको देखने सुनने की सुविधा मिलती है, तुरंत जो भी घटनाएं घटती हैं वो आपको देखने को मिल जाता है। समाचार 24 घंटे चलते रहते हैं। कमियां इसमें कुछ ये है कि आ, मतलब कभी कभार क्या होता है कि कुछ दंगे भड़क जाते हैं, कुछ ऐसी खबरें आती हैं जो गलत होती हैं, या बहुत बारी मतलब गलत खबरें भी फैला दी जाती हैं, तो ये इसकी कुछ कमियां हैं। रेडियो और टेलीविज़न समाचार की भाषा, देखो भाई भाषा का बहुत ध्यान रखा जाता है, बहुत ही इजी भाषा होनी चाहिए, सरल शब्द होने चाहिए और बहुत संक्षिप्तता होनी चाहिए, ज़्यादा कठिन शब्द ना हो, ठीक है। इतना भी नहीं होना चाहिए कि जिसको पढ़ते टाइम जबान लड़खड़ा जाए। तो भाषा सीधी, स्पष्ट और सरल होनी चाहिए। इंटरनेट के बारे में अगर मैं आपको बताऊं तो हम सब इसके दीवाने हैं, ठीक है। अब समाचार पत्र को इतना पढ़कर आनंद नहीं आता क्योंकि आपको मिनटों का अपडेट इंटरनेट देता है। और मैं आपको बताऊं ऑनलाइन पत्रकारिता बहुत फेमस हो चुकी है आज की डेट में, वेब पत्रकारिता भी जिसको हम कहते हैं। हमें एंटरटेनमेंट, ज्ञान, साइंस, टेक्नोलॉजी, रिलीजन, हर तरीके की खबरें आपको इंटरनेट पर देखने को मिल जाती है। लेकिन कुछ कमियां भी हैं, अश्लीलता बहुत ज़्यादा फैली हुई है, ठीक है, इंटरनेट पर, यह भी एक सच्चाई है। और पहले जब टेलीप्रिंटर होता था तो उसके ज़माने में एक मिनट में केवल 80 शब्द एक स्थान से दूसरे स्थान पर आप भेज सकते थे, मतलब अगर कोई मैसेज आपको भेजना है। बट आज इंटरनेट की वजह से आप मिनटों में सत्तर हजार शब्द या कितने भी शब्द भेज सकते हो। इंटरनेट पत्रकारिता का तीसरा दौर चल रहा है, ठीक है, इसका तीसरा राउंड चल रहा है पूरी दुनिया में, और भारत में इसका दूसरा दौर है। भारत के लिए सबसे पहले स्टार्टिंग इंटरनेट जब आया था तो उन्नीस सौ तिरानवे से मानी जाती है, फिर 2003 में और इंटरनेट को आगे बढ़ाया गया। भारत में अगर हम देखें कि कोई वाकई में इंटरनेट पत्रकारिता करता है तो वो है Rediff dot com, India Infoline और सीफी जैसे कुछ वेबसाइट हैं। और वेबसाइट पर विशुद्ध पत्रकारिता करने का जो जो क्रेडिट जाता है वो तहलका डॉट कॉम को जाता है, ये है। फिर है भाई पत्रकारीय लेखन और सृजनात्मक लेखन में अंतर। सो, अगर मैं आपको बताऊं पत्रकारीय लेखन का मतलब है जो भी समसामयिक घटनाएं होती हैं, जो असली घटनाएं हैं, जो रियल है, वो इसमें लिखी जाती है।
सृजनात्मक लेखन में कल्पना का भी इसमें मतलब बहुत सारी चीजें फिक्शनल हो सकती हैं सृजनात्मक वाले क्रिएटिव राइटिंग में। और अगर मैं आपको बताऊं पाठकों का क्या इंटरेस्ट है, क्या उनकी जरूरत है, उसको ध्यान में रखकर पत्रकारीय लेखन लिखा जाता है। और सृजनात्मक लेखन में लेखक अपने मन से लिखता है जो भी उसको लिखना होता है। और मैं अगर आपको बताऊं पत्रकारिता का मूल भाव जो होता है वो जिज्ञासा होता है। पत्रकारिता यानी कि पत्रकार के अंदर एक जिज्ञासा होती है चीजों को जानने की। और अच्छे लेखन की भाषा कैसी होती है? सीधी, सरल और प्रभावी, सिंपल। अच्छे लेखन के लिए क्या बातें याद रखनी चाहिए? गूढ़ से गूढ़ विषय की प्रस्तुति सरल, मतलब मुश्किल से मुश्किल टॉपिक को भी आसानी से समझाओ, विषयों को फैक्ट द्वारा बताओ अच्छे से, और एक उद्देश्य होना चाहिए जो भी आप लिख रहे हो। देखिए पत्रकार तीन तरीके के होते हैं। पूर्णकालिक पत्रकार जो किसी भी समाचार संगठन के लिए लंबे समय तक परमानेंटली काम करते हैं। अंशकालिक पत्रकार जो मतलब कुछ पैसों के लिए कुछ टाइम के लिए काम करते हैं। फिर फ्रीलांसर आते हैं जो स्वतंत्र होते हैं, जो अलग-अलग अखबारों के लिए अपना काम करते हैं। सो ये तीन पत्रकार होते हैं, याद रखिएगा। छह ककार होते हैं समाचार के अंदर, छह ककार, ठीक है। इसमें अगर आप यहाँ पर देखोगे क्या हुआ, कैसे हुआ, किसके साथ हुआ, क्यों हुआ, कहाँ हुआ, कब हुआ, सो ये सारी बातें इसमें रखी जाती हैं। और उल्टा पिरामिड शैली का जो मुखड़ा होता है, जो इंट्रो होता है, वो सबसे इंपॉर्टेंट बात उसी में लिखी जाती है। क्या हुआ, कौन, कहाँ और कब, ये बताएंगे आप। बॉडी में आप बताते हो कि कैसे हुआ और क्यों हुआ। और समापन में आप सबसे कम इंपॉर्टेंट बात बताते हो, यानी कि कोई भी आप कहाँ से आपको खबर पता चली और ये सब, यानी कि मेन मेन खबरें ऊपर आप बताएंगे। फिर आता है विशेष रिपोर्ट के प्रकार। एक होती है खोजी रिपोर्ट, इसमें बहुत छानबीन करके फैक्ट्स को सामने लाया जाता है, बहुत ज्यादा फैक्ट्स को आ, सामने से मतलब ध्यान में रख के और फिर रखा जाता है। फिर आता है इन डेप्थ रिपोर्ट, और उसके बाद है सार्वजनिक रूप से जो भी प्राप्त तथ्य और सूचनाओं और आंकड़ों की बहुत गहरी छानबीन करके और पहलुओं को सामने लाया जाता है। फिर आता है विश्लेषणात्मक रिपोर्ट। कोई भी घटना हुई है या कोई समस्या है तो उसका विश्लेषण किया जाता है, उसकी व्याख्या की जाती है। फिर आती है विवरणात्मक रिपोर्ट, यानी कि पूरी समस्या का बहुत डिटेल्ड वर्णन किया जाता है। तो ये अलग-अलग तरीके की रिपोर्ट होती हैं। फिर आता है विशेष लेखन। विशेष लेखन में क्या है कि नॉर्मल खबरों के अलावा साहित्य, विज्ञान, खेल, इसके ऊपर भी बहुत कुछ लिखा जाता है, तो वो हमारा विशेष लेखन कहलाता है। और डेस्क का मतलब क्या होता है? समाचार पत्र और पत्रिकाओं, रेडियो और टीवी में विशेष लेखन के लिए अलग-अलग डेस्क होते हैं। उस डेस्क पर काम करने वाले पत्रकारों के अलग-अलग ग्रुप होते हैं, उनको उस डेस्क पे जहां पे बिठाया जाता है उसकी नॉलेज होती है, ठीक है। विशेष लेखन नॉर्मल समाचार से हटकर, और जो अगर मैं आपको बताऊं कि अलग से जहां पर कुछ अगर लिखा जाता है तो वो है आपका अर्थव्यवस्था के ऊपर, व्यापार, खेल के ऊपर, मनोरंजन के ऊपर, विज्ञान, टेक्नोलॉजी, कृषि, विदेश मामले, पर्यावरण, रक्षा, कानून, स्वास्थ्य इत्यादि, इसके ऊपर विशेष लेखन लिखा जाता है।
बीट का मतलब क्या होता है? तो जो भी संवाददाता होते हैं, जो रिपोर्टर्स होते हैं, उनका काम का विभाजन करना, उनको जिसमें इंटरेस्ट है, उसका जिसमें ज्ञान है, उसके आधार पर उसको वो काम दे देना ही बीट कहलाता है। मीडिया की लैंग्वेज में हम इसको बीट कहते हैं। यानी कि अगर मैं आपको बताऊं, अगर किसी को क्राइम से रिलेटेड बीट दिया गया है तो उसका मतलब है कि उसको जितनी भी क्राइम की घटनाएं होती हैं वो सारी कवरेज वो बंदा करेगा। तो जैसा उसका इंटरेस्ट है वैसा काम दे दो। बीट रिपोर्टिंग और विशेषीकृत रिपोर्टिंग में क्या अंतर है? बीट रिपोर्टिंग के लिए संवाददाता के अंदर, मतलब उसमें मैं आपको बताऊं कि उस क्षेत्र की जानकारी होना पर्याप्त है, उसे सामान्य तौर पर खबरें ही लिखनी होती हैं और बीट कवर करने वाले रिपोर्टर को संवाददाता कहते हैं। जबकि विशेषीकृत रिपोर्टिंग अगर हम देखें तो विशेषीकृत रिपोर्टिंग के लिए संवाददाता को सामान्य खबरों से आगे बढ़कर कुछ और क्षेत्रों के बारे में भी लिखना पड़ता है और जो विशेषीकृत रिपोर्टिंग करते हैं उनको विशेषीकृत या फिर विशेष संवाददाता कहा जाता है। <coughs> तो मैंने आपको बता दिया है कि <coughs> सॉरी, विशेष लेखन किसे कहते हैं। विशेष लेखन के क्षेत्र मैंने आपको बता दिए थे। मैं आपको इसकी भाषा शैली बता देता हूं। कोई ऐसी निश्चित शैली नहीं होती है, लेकिन फिर भी उल्टा पिरामिड शैली बहुत कॉमन शैली है जिसमें लिखा जाता है। तो कुछ भाषाएं यूज होती हैं, जैसे कारोबार और व्यापार से रिलेटेड खबरें होती हैं तो उसमें तेजड़िए, मंदड़िए, सोना उछला, ये सब टर्म्स यूज की जाती हैं। वहीं पर्यावरण और मौसम से रिलेटेड खबरों में आर्द्रता, टॉक्सिक कचरा, ग्लोबल वार्मिंग, ऐसी शब्दावली यूज की जाती है। वहीं खेल की खबरों में जर्मनी ने घुटने टेके, ऑस्ट्रेलिया के पांव उखाड़े, ठीक है, इंडिया ने पाकिस्तान के छक्के छुड़ाए, ऐसी लैंग्वेज यूज होती है। फिर अगला टॉपिक है हमारा, कैसे बनती है कविता। तो कविता क्या है कि हमारे मनोभाव को व्यक्त करने की सबसे पुरानी कला है। पहले क्या होता था, मौखिक कविता होती थी। आप अपनी बात में जो भी मतलब आप आपके भाव हैं, आपके मनोविचार हैं, आप उसको बोलकर बता देते थे। और वाचिक परंपरा में जन्मी कविता, यानी कि जो पहले बोलते बोलते स्टार्ट हुई थी कविता, आज वो लिखित रूप में आ गई है। कविताओं को आज हम पढ़ते हैं। पहले क्या होता था, लोरियां सुनाई जाती थी, मंगल गीत गाए जाते थे, श्रमिकों द्वारा कुछ लोक गीत गुनगुनाए जाते थे, तुकबंदी कविताएं होती थी। और आज कविता की कोई एक परिभाषा नहीं है, क्योंकि पहले की कविताएं काफी अलग थी, आज की कविताएं काफी अलग हैं। आगे मैं आपको बताता हूं। कविता लेखन के संबंध में दो मत मिलते हैं। एक का मानना है कि अन्य कलाओं के समान कविता लेखन की कला को प्रशिक्षण द्वारा नहीं सिखाया जा सकता। कुछ लोग कहते हैं कि हम कभी भी कविता सीखने के लिए ट्रेनिंग नहीं दे सकते, हर किसी के अंदर ये कला होती है। जबकि दूसरे लोग ये कहते हैं कि और कलाओं की तरह भी कविता को ट्रेनिंग देकर सिखाया जा सकता है। तो कविता का सबसे पहला उपकरण शब्द होता है। शब्द, आपके शब्द बहुत इंपॉर्टेंट है। कविता में आपको अपने वर्ड्स के साथ प्ले करना होता है। शब्दों से आप खेलना सीख गए तो आप एक महान कवि बन जाओगे।
फिर है बिंब और छंद, ये भी इंपॉर्टेंट है। कविता को इंद्रियों से पकड़ने में ये सहायक होते हैं। बाह्य संवेदनाएं मन के स्तर पर बिंब के रूप में परिवर्तित हो जाती हैं और छंद के अनुशासन की जानकारी के बिना आंतरिक लय का निर्वाह असंभव है। यानी कि कविता की भाषा, बिंब, छंद, संरचना सभी परिवेश के इर्द गिर्द घूमते हैं, इसलिए इनके अनुसार ही भाषा, बिंब और छंद का चयन किया जाता है। कविता की भाषा, फिर उसका बिंब देखा जाता है, उस पर कौन सा छंद लागू होगा वो देखा जाता है। तो ये सारी चीजें मिलकर ही कविता को बनाती हैं। कविता के कुछ प्रमुख तत्व होते हैं, एक तो भाषा, शब्द, छंद, अनुभव और कल्पना का सामंजस्य, यानी कि क्या आप कल्पना कर रहे हो, सहज संप्रेक्षण शक्ति, यानी कि आप उसको कम्युनिकेट कर पा रहे हो या नहीं जो भी आप लिख रहे हो कविता में, भाव और विचार, आपके जो भाव और विचार आ रहे हैं वो आप सही से बता पा रहे हो या नहीं, ये सारे कुछ प्रमुख इसके तत्व होते हैं। फिर आता है नाटक। नाटक एक दृश्य विधा है, नाटक हम देखते हैं, ये थोड़ा सा अलग है क्योंकि अगर मैं आपको बताऊं नाटक भी कहानी, उपन्यास, कविता, निबंध आदि की तरह साहित्य के ही अंतर्गत आता है, पर ये थोड़ा सा अलग है क्योंकि ये देखने में ज्यादा आता है। इसको नाटक को हम पढ़ते कम है, देखते ज्यादा है। नाटक में आपको बताऊं कि भाई इसके अंदर कुछ तत्व होते हैं नाटक के। समय का बंधन, टाइम की बहुत वैल्यू होती है, ज्यादा लंबा नाटक हो जाए तो बोरिंग होने लग जाता है। शब्द बहुत ध्यान से चुनने होते हैं, कथ्य, संवाद बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्या कन्वर्सेशन चल रही है कैरेक्टर्स के बीच में। द्वंद्व देखा जाता है, चरित्र योजना, भाषा शिल्प, ध्वनि योजना, प्रकाश योजना, वेशभूषा, क्या कपड़े पहन रहे हो, आपका रंगमंच कैसा है, लाइट कैसी है, आवाज कैसी है, सारी चीजें नाटक से पहले श्योर की जाती हैं। फिर आता है हमारा समय का बंधन जो होता है उसका नाटक में क्या महत्व है। तो देखिए समय का बंधन बहुत इंपॉर्टेंट है। जो भी नाटककार होता है वो अपना टाइम देखता है। नाटक को शुरू से अंत तक एक निश्चित समय सीमा के भीतर खत्म करना होता है, ये नहीं आप नाटक करते जाओगे। सो यदि ऐसा नहीं होता तो जो इंटरेस्ट आना चाहिए, जो मजा आना चाहिए नाटक का, वो खत्म हो जाता है। नाटक का मंथन हम धारावाहिक के रूप में नहीं दिखा सकते। नाटककार चाहे अपनी किसी भी भूतकालीन रचना को ले या किसी भी अन्य लेखक की रचना को, चाहे वह भविष्य काल की हो, वह दोनों परिस्थितियों में नाटक का मंचन वर्तमान काल में ही करेगा। नाटक में आप पास्ट में या फ्यूचर में नहीं रहते, आप प्रेजेंट में रहते हुए सारे संवाद को करते हो। जो कन्वर्सेशन होती है वो हमेशा वर्तमान काल में होती है, इसलिए नाटकों को वर्तमान काल में लिखा जाता है। नाटक का कभी भी मंचन हो वह वर्तमान काल में ही होगा। ओके, और इसके साथ ही साथ नाटक के तीन अंक होते हैं, प्रारंभ, मध्य और समापन। तीन पार्ट्स में नाटक होता है, शुरुआत होती है, उसका मध्य का अंक होता है और लास्ट अंक होता है। सो इन्हीं को ध्यान में रखते हुए समय बांट दिया जाता है कि शुरू वाले अंक में कितना टाइम लगेगा, बीच वाले में और लास्ट वाले में कितना टाइम लगेगा। कहानी।
कहानी क्या है? कोई भी समस्या, घटना जो घटी हो उसका ब्यौरा जब आप देते हो वो कहानी हो जाती है। कहानी दूसरों को सुनाते हैं हम। कहानी का इतिहास देखिए, कहानी बहुत पुरानी है जितना मनुष्य का इतिहास पुराना है। पहले मनुष्य अपनी जो भी बातें बताता था मौखिक रूप से होती थी, तो वो कहानियां ही होती थी एक तरीके से। मौखिक कहानियां लोकप्रिय होती थी। जो धर्म प्रचारक होते थे वो अपनी कहानियां सुनाते थे। शिक्षा देने के लिए पंचतंत्र जैसी कहानियां सुनाई जाती थी। कथानक, देखो कहानी के अंदर कथानक बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण होता है। कहानी के शुरू से लेकर अंत तक कहानी की सारी घटनाएं और पात्रों का उल्लेख इसमें होता है। कथानक को ही इसका कहानी का एक नक्शा माना जा सकता है, एक मैप माना जा सकता है। और कहानी का कथानक होता क्या है, को जो भी मतलब जो बंदा कहानी लिख रहा है उसके मन में कोई भी घटना, जानकारी या अनुभव की जब वो कल्पना करता है तो वो कथानक बनता है। कहानीकार कल्पना का विकास करते हुए एक पूरा तैयार करता है स्टोरी लाइन को, ठीक है, और उसमें देखता है कि जो मुझे लिखना है वो उद्देश्य मेरे पूरे हो रहे हैं या नहीं हो रहे। और कथानक एक तरीके से कहानी की पूरी एक स्टोरी लाइन है, क्या क्या उसमें होने वाला है कहानी के अंदर। द्वंद्व, द्वंद्व बहुत इंपॉर्टेंट है। द्वंद्व कथानक को आगे बढ़ाता है तथा मतलब एक सस्पेंस हो, ठीक है, एक कुछ ऐसी चीज होनी चाहिए कि एक रोचकता बनी रहे। द्वंद्व का मतलब है कि परिस्थितियों के रास्ते में एक या अनेक बाधाएं होती हैं और उन बाधाओं के समाप्त हो जाने पर किसी निष्कर्ष पर पहुंचकर कथानक पूरा हो जाता है। यानी कि प्रॉब्लम्स दिखें, सस्पेंस दिखे कहानी में, दिक्कतें आए, फिर वो दिक्कत दूर हो जाए और इस तरीके से द्वंद्व खत्म होगा, फिर आगे कहानी बढ़ेगी और कहानी खत्म हो जाएगी। सो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। देश काल और वातावरण, जैसा देश वैसा भेष। आपको जैसा घटना के बारे में बताया गया है, जैसे पात्र हैं वैसे आपको अपनी वेशभूषा रखनी होती है। और पात्र बहुत ज्यादा जरूरी होते हैं। कैरेक्टर जो नाटक प्ले कर रहे हैं उनके अंदर वो टैलेंट होना चाहिए, वो संवाद करने का तरीका होना चाहिए। चरित्र चित्रण यानी कि कैरेक्टर, पात्रों का चरित्र चित्रण पात्रों की अभिरुचियों के माध्यम से, यानी कि जो बंदा जो इंटरेस्टेड है, मान लो कोई रावण नहीं बनना चाहता, आप उसको रावण बना रहे हो जबरदस्ती, तो it means उसका कैरेक्टर नहीं है वो, आप जबरदस्ती घुसा रहे हो। जिस बंदे में जो टैलेंट है उसको वही कैरेक्टर पकड़ाया जाए। संवाद तो बहुत इंपॉर्टेंट है भाई। कन्वर्सेशन, कन्वर्सेशन नहीं होगी तो कहानी में क्या होगा पता ही नहीं चलेगा। कन्वर्सेशन बहुत आसान भाषा में होनी चाहिए ताकि हर कोई उसको समझ पाए। फिर आता है क्लाइमैक्स, फाइनल सीन, जहां पर जिसको चरमोत्कर्ष कहते हैं, लोग बहुत ज्यादा सस्पेंस में आ जाएं जहां पर जाके कि भाई अब तो पता चल जाए कि हो क्या रहा है। फिर है कहानी लिखने की कला। तो भाई कहानियों को पढ़ो, जितना ज्यादा कहानियां पढ़ोगे उतना ज्यादा आप कहानी लिख पाओगे, सीख पाओगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो कमेंट करके आप बहुत सारे कमेंट करिए। आज बता दीजिए आपको वीडियो कितनी हेल्पफुल लगी और चैनल को सब्सक्राइब करें, ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर करें। जय हिंद, जय भारत।